Causes of bulimia nervosa, psychological causes. So now we will discuss about those factors uh, which can uh, cause the bulimia nervosa in an individual. So uh, हम बात करेंगे सबसे पहले इसमें लो सेल्फ एस्टीम की। हम लो सेल्फ एस्टीम की uh, बात क्यों करेंगे? हम इसलिए करेंगे क्योंकि ऐसे इंडिविजुअल जिनका वेट जो है और जो शेप बॉडी की है, जिस जो लोग उसके ऊपर ज़्यादा फोकस करते हैं, मेनली उनकी जो सेल्फ एस्टीम होती है वो लो होती है। वो लो क्यों होती है? क्योंकि वो अपनी जो सेल्फ को एवेल्यूएट कर रहे होते हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ बॉडी के रेफरेंस में एक्सप्लेन कर रहे होते हैं। तो ये जो एक्सप्लेनेशन है जिसकी वजह से वो अपनी बाकी की सारी जो पॉजिटिविटी है उसको वो इग्नोर कर रहे होते हैं, ठीक है। तो जिसकी वजह से उनकी सेल्फ एस्टीम जो है वो लो होना शुरू हो जाती है। In addition to that certain time ये भी होता है कि जो उनका इन्वायरमेंट है उनको ऐसी फीडबैक मिल रही होती है या उनको इतना ओवरली क्रिटिसाइज़ किया जा रहा होता है जिसकी वजह से जो उनकी सेल्फ एस्टीम है वो लो डाउन होना शुरू हो जाती है। इसी तरह जो डिप्रेसिव सिम्टम्स हैं सर्टन टाइम उसकी वजह से भी, जिस तरह हम बात करते हैं कि डिप्रेशन में सर्टन टाइम गिल्ट जो है वो बहुत ज़्यादा होता है, तो गिल्ट की फीलिंग्स को कंपनसेट करने के लिए सम टाइम जो बिंज ईटिंग है वो स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। और उसके बाद कंपनसेटरी बिहेवियर स्टार्ट हो जाते हैं जिसके अंदर पर्जिंग आ जाती है, वॉमिटिंग आ जाती है, ठीक है। तो ये जो फैक्टर्स हैं ये भी सर्टन टाइम जो है वो कॉज करते हैं बुलिमा नर्वोसा को। इसी तरह जब हम ये बात करते हैं कि they have a low self esteem, तो वहीं पर हम एक चीज़ और भी देखेंगे कि जो उनके इंटरपर्सनल रिलेशनशिप है और वो मेंटेन नहीं होते। वो क्यों मेंटेन नहीं होते या वो क्यों डेवलप नहीं होते? द फर्स्ट क्वेश्चन इज़ कि वो डेवलप नहीं होते, उनको वहाँ डिफ़िकल्टी आ रही होती है। अगर डिफ़िकल्टी आती है तो वो मेंटेन नहीं होते। तो ऐसा क्यों होता है कि उनको इंटरपर्सनल रिलेशनशिप में प्रॉब्लम होता है? उसकी वजह ये होती है कि उनके जहन के अंदर ये एक हाइपोथेसिस डेवलप हो गया होता है कि other people will only approve us if we have an ideal weight and body shape, ठीक है। तो जब इस किस्म का जो थॉट पैटर्न है जब वो डेवलप हो जाए तो बहुत हद तक चांसेस होते हैं कि जो आपकी सेल्फ एस्टीम है वो भी लो हो और उसके साथ साथ आपकी सोशल एंजाइटी भी हाई हो। जब सोशल एंजाइटी हाई होगी तो इसका मतलब ये है कि जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो लो होगा और उसकी वजह से आप लोगों से मिलेंगे नहीं। हमें ये पता है कि जो लोग बुलिमा नर्वोसा के सिम्टम्स को एग्जिबिट करते हैं they actually try to do various things secretly, ठीक है। अब वो अगर फूड भी खाएंगे और बहुत ज़्यादा खाएंगे तो वो कोशिश करेंगे कि वो छुपें, ठीक है। इसी तरह वो ऐसी एक्टिविटीज़ को अवॉइड कर देंगे जहाँ पर उनकी बॉडी शेप जो है वो रिफ्लेक्ट हो रही हो। जैसा अगर आप डिफरेंट ओकेजन्स में जाते हैं तो डेफिनेटली।
जब आप प्रॉपर ड्रेसअप होते हैं तो आपकी बॉडी शेप जो होती है उसमें रिफ्लेक्ट हो रही होती है। तो ये भी चीज़ जो है वो सोशल एंजाइटी उनके अंदर डेवलप करती है, जिसकी वजह से भी उनको जो है आ, ये प्रॉब्लम हो सकता है। इसी तरह बहुत से जो बच्चे होते हैं वो बेस मेनली बचपन में ओवर एंक्शियस होते हैं, ठीक है, यानी उनके अंदर एंजाइटी के फीचर्स बहुत ज़्यादा होते हैं और अपनी एंजाइटी को ओवरकम करने के लिए certain time they are starting to eat different food, ठीक है, तो उसकी वजह से भी जो प्रॉब्लम है वो उनके अंदर डेवलप होना शुरू हो जाता है। Then sexual abuse and physical abuse. Sexual and physical abuse एक बहुत बड़ा फैक्टर होता है ईटिंग डिसऑर्डर को डेवलप करने में। क्यों? क्योंकि जो सर्टन टाइम जो बच्चे होते हैं वो डिस्गस्ट की फीलिंग डेवलप कर लेते हैं, वो गिल्ट की फीलिंग डेवलप कर लेते हैं, वो एंगर की फीलिंग डेवलप कर लेते हैं। उन फीलिंग्स को कंपनसेट करने के लिए they start eating a lot, ठीक है, और वो अनकंट्रोलेबल जो उनकी डिज़ायर टू ईट है वो कंट्रोल नहीं हो रही होती। तो ये जो दो फैक्टर्स हैं ये ऐसे फैक्टर्स हैं जो कि बच्चे को इमोशनली डिस्टर्ब करते हैं और इस इमोशनल डिस्टर्बेंस की बेसिस के ऊपर बच्चा जो है वो बुलिमिया नर्वोसा का जो प्रॉब्लम है वो डेवलप कर सकता है। Then the perfectionism. Perfectionism का मतलब ये है कि ऐसे इंडिविजुअल्स जो होते हैं उनके अंदर जो ट्रेट है वो एंजाइटी का हाई होता है। They want to do everything in a perfect way, उनको लाइफ में परफेक्शन चाहिए होती है। उसी परफेक्शन को वो अप्लाई करते हैं अपनी बॉडी वेट और शेप के ऊपर। We are repeating again and again, चूँकि इनकी सेल्फ एवेल्यूएशन जो होती है in reference to body image होती है, इसलिए जो इनकी बाकी के ट्रेट्स होते हैं they were not focusing on that and they are only focusing on their weight and shape thing. और उसी को वो परफेक्ट करने में जो कि आइडियल फिगर होता है, जैसे अगर मीडिया जो है वो ज़ीरो साइज़ को प्रमोट कर रहा है तो फीमेल्स जो हैं they were trying to be get that thing. तो वो जो परफेक्शनिज्म है कि I should meet that criteria, otherwise no one will approve me, I should be a smart, I should be in a good figure, otherwise no one would like to talk to me. तो वो जो चीज़ है वो इनके अंदर बहुत ज़्यादा होती है, तो उसकी वजह से भी जो बुलिमिया नर्वोसा है वो डेवलप होना शुरू हो जाता है। दो कि they are they started to eat something और उसके बाद उनको जैसे ही गिल्ट का फीलिंग आता है तो वो फौरी तौर पर उसे पर्ज आउट कर देते हैं। तो this is something कि जो उनके अंदर प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा होता है उनकी परफेक्शनिज्म। क्यों मैंने ये खा लिया मेरा वेट बढ़ जाएगा, तो वो जैसे ही उनकी परफेक्शनिज्म की लाइन को क्रॉस करता है तो फौरी तौर पे जो कंपनसेटरी बिहेवियर है वो डेवलप होना शुरू हो जाता है। तो ये वो सारे फैक्टर्स हैं जो कि किसी भी शख्स के अंदर बुलिमिया नर्वोसा का प्रॉब्लम जो है वो डेवलप कर सकता है। Thank you.